आज मैं आपके साथ meethe chawal ki recipe share करने वाली हूँ, जिसे आप त्योहारों में बना के परोस सकते हैं। साथ ही साथ आप इसे Prasad के रूप में भी अर्पण कर सकते हैं। ये बहुत ही इजी और डिलीशियस रेसिपी है और आप इसे कुछ ही सामग्रियों के साथ कम टाइम में बना सकते हैं। तो चलिए इसे बना लेते हैं। तो meethe chawal बनाने के लिए आज हम लॉन्ग ग्रेन्ड बासमती चावल का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि 1 कप है, जिसे हमने अच्छे से धो के करीबन 20 मिनट के लिए सोक करके स्ट्रेन कर लिया है। अब चावल को हम एक बोल में ट्रांसफ़र करके आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे। साथ ही साथ 1.5 बड़े चम्मच desi ghee डाल के हम अच्छे से इसे मिला लेंगे। हल्दी के कारण meethe chawal में एक अच्छा पीला सा कलर आएगा और घी के वजह से चावल खिले खिले बनेंगे। तो चावल का मैरिनेशन अब रेडी है। अब चलिए इसे पकाते हैं। तो उसके लिए हम एक कढ़ाई को गरम करके 1 बड़ा चम्मच तेल और आधा टेबलस्पून घी डालेंगे। तेल गरम होके घी मेल्ट होने पर हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे, जैसे कि 1 बड़ा तेजपत्ता, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, 2 बड़ी इलायची, 2 स्टार अनीज यानी कि चक्रफूल और आखिर में आधा टीस्पून साबुत काली मिर्च डाल के हम मीडियम हीट पे थोड़ा सा स्टर कर लेंगे। आप चाहें तो 4 से 5 साबुत लौंग भी डाल सकते हैं। फिर हम इसमें 2 बड़े चम्मच डालेंगे किशमिश और हल्के से स्टर करेंगे। फिर आधा कप काजू डाल के स्टर कर लेंगे। काजू को हमने हाफ्स में कट कर लिया है, आप चाहें तो साबुत भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा सुनहरा होने पर हम 1 बड़ा चम्मच ऐसे फाइनली चॉप किया हुआ अदरक डाल के स्टर कर लेंगे। कटे हुए अदरक के अलावा आप चाहें तो चावल के मिश्रण में 1 टीस्पून अदरक का पेस्ट डाल के मिला लें और इसमें इस्तेमाल करें। फिर चावल के मिश्रण को डालें और हल्के से मिलाएं। चावल को करीबन 1 से 2 मिनट के लिए मध्यम आंच पे पकाएं और फिर 2.5 कप गर्म पानी डाल के स्टर कर लें।
फिर आवश्यकता अनुसार सेंधा नमक डाल के भी मिला लें। आप चाहें तो नॉर्मल नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और स्वाद के लिए 3 से 4 हरी मिर्च डालें और स्टर कर लें। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप हरी मिर्च को काट के भी डाल सकते हैं। पानी को उबाल पे ले आएं और फिर इसे ढक के मध्यम आंच पे 15 मिनट के लिए पका लें। 15 मिनट के बाद चावल खिल के 60% पक चुकी है। चावल की कंसिस्टेंसी ड्राई ना हो, इसके लिए हम 2 टेबलस्पून पानी को ऐसे हाथों से स्प्रिंकल कर लेंगे और फिर इसे ढक के मध्यम आंच पे इवनली कुक होने तक हम पका लेंगे। तो लीजिए, करीबन 15 मिनट के बाद आप फिर से देख सकते हैं चावल अच्छी तरह से पक चुकी है। अब मिठास के लिए हम इसमें 4 बड़े चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चावल में जेंटली चीनी को फोल्ड कर लें और 1 से 2 मिनट के लिए ऐसे पका लें। फिर meethe chawal को ढक दें और हीट को ऑफ कर लें। चावल को ऐसे ढक के करीबन 8 से 10 मिनट के लिए रख दें, जैसे साबुत गरम मसाले का फ्लेवर चावल में आ जाए और साथ ही साथ बाकी का चीनी मेल्ट हो सके। फिर 10 मिनट के बाद आप इसे रायता, पापड़ या फिर किसी भी मन पसंदीदा सब्जी के साथ सर्व करें। इस रेसिपी को आप तेल और घी को कंबाइन ना करके सिर्फ घी या फिर तेल के साथ बना भी सकते हैं, लेकिन चावल को मैरिनेट करते वक्त हल्दी के साथ घी को ज़रूर डालें। पानी की मात्रा आप चावल के क्वालिटी और चावल के साइज़ के हिसाब से डालें। हम यहाँ पे लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस हिसाब से पानी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होगी। अगर आप छोटे वाले चावल का इस्तेमाल करेंगे तो उस हिसाब से पानी की मात्रा कम हो सकती है। तो इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर भी करें। साथ ही साथ हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे भी क्लिक कर लें ताकि पब्लिश की हुई सारी वीडियो अपडेट्स आप तुरंत पा सकें। और आगे जाके ऐसे ही डिलीशियस रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। धन्यवाद।